की तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है एड़वांस वी डिल्टर चीक है उसको एडवांस बोलते हैं आप देख सकते हो एक मिनट के लिए यह देखो यहां पर यह जो फिल्टर यह दिख रहे हैं इस टेबल में तो यह क्या होगा है आटो फिल्टर बट एडवांस फिल्टर का जो आउटपुट आएगा उसमें आफ टेबल को देखके यह आपको जाना पड़ेगा डेटा में डेटा में आपको दोनों मिल जाएंगे फिल्टर और एडवांस तो यह मैं एडवांस बता रही हूं चाहिए आप कैसे करना है इसको इसके लिए कुछ क्राइटेरियास देने होते हैं जो आटो फिल्टर में तो यह फैसलिलिटी होती आपशन आता है बट एडवांस फिल्टर में फैसलिटी नहीं होती हमें खुछ से वो क्राइटेरिया लिखना होता है तो मैंने यहां पर कुछ क्राइटेरिया आप लों के लिखके रखें मैं उन क्राइटेरियों को एपलाई करके दिखाऊंगी सबसे पहले आप एक टेब लिखके नहीं है आपको क्या क्राइटेरिया लगाना है तो वो मैं लगाना चाहती हूं फीज ग्रेटर दैन 2,000 यहनिकि फीज क्या हो जाए हमारी 2,000 से ग्रेटर हो जाए वो वाला रिकॉड चाहिए अच्छा मुझे उसी टेबल में चेंज करना है नहीं एडवांस फिल् को ले जाना चाहती हूँ, तो जब आप इस option को enable करोगे, तो यहाँ copy to पर option आएगा और आपको यहाँ पर click करने के लिए बोलेगा वो, अब आप जहाँ पर भी click कर दोगे, जैसे मैंने suppose यहाँ click कर दिया, ओके किया, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर table आ गया, ठीक है, उसके next, उसके next है criteria 2, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले, हम जाएंगे next table पर, advance पर जाएंगे, फिल list सेम रहेगी, criteria बदलना है खाली हमें, हमने name लिया, आज है, copy to another location, इसके लिए भी हमने place change करना है, हम इस पर click करेंगे, suppose मुझे हाँ पर चाहिए table, मैं हहाँ कर दूँगी इसे, और ok कर दूँगी, आप next देख सकते हो, आप next देख सकते हो कि इसमें खाली, रॉल नम्बर name office, 4 आ गया, अज है 4000, यानि कि मैंने क्या दिया था, criteria, मैंने ये criteria दिया था, कि, आपका जो name है, वो कौन से वाला हो, अज है वाला, आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पर दिया था, name, अज है, चीक है, next है, मैं अगेन एडवांस पर क्लिक किया, list वो ही रहेगी, criteria बदलना है मुझे, मैंने इस पर क्लिक किया, अब मुझे वो record चाहिए, जो name, A से start हो, तो name, A के आगे मैंने क्या लगा दिया, Astrick, तो आपको यह याद रखना है, आप note भी गर सकते हो, मतलब होता है all, यह लिख सकते हो, write down कर सकते हो, यहाँ पर आया, copy to another location, फिर इस पर क्लिक करूँगी मैं, फिर मैं यहाँ से rough कर दूँगी, मैं new place पर कर रही हूं सबको, फिर मैंने यहाँ पर क्लिक किया, जैसी क्लिक करूँगी, okay करूँगी, तो वो record आजाएंगे, जो A से start हो रहे है, like Amun आजाएगा, जो A से start हो रहा है, और Ajay आजाएगा, जो A से start हो रहे है, फिर के, तो मैंने इस तरह से आपको, three criteria बता दिये, first criteria में क्या बताया था, जिसकी feature 1000 से जादा हो, तो आप देख सकते हो, तो इसमें मेगा नहीं आया था, नेहा, Amun और Ajay आया था, दूसरा record मैंने क्या बताया था, दूसरा record आप आप देख सकते हो, जिसका नेम अजे हो, वो directly आ गया था, तीसरा record वो था, जो A से start होने वाले हैं, तो जिसमें Amun और Ajay आ गया, आप 4th criteria क्या है, वो समझ लेते हैं, 4th criteria बोल रहा है, कि name A से start हो, बट एक और condition है, मतब एक साथ आपको 2 condition देनी है, और fees 3000 से greater हो, तो उस case में हम क्या करेंगे, हम advance पे click करेंगे, list range ले ली, criteria के लिए, यहाँ पे आ जाओ आप, next करो, यानि कि इस सब को select कर लेंगे, अब वो कह रहा है, किस location पे चाहिए, यहाँ पे click करेंगे, then यहाँ पे click कर देंगे, और हम क्या कर देंगे, अब आप last टक मौल सकते हो, अभी इसमें क्या हो रहा है, इस वाले में, name जो है आपका, वो क्या आ रहा है, A से start हो रहा है, आपको पताईए, last वाले में आप देख चूकियो, name दो थे, Ajay और Amant, जो A से start हो रहे थे, बट इसमें मैंने condition के लगा दी, fees 3000 से जाद हो, मतलब दो condition लगा दी, दो custom रिटर लगा दी है, तो इसमें क्या होगा, role number 4, name जे और fees 4000, यनि कि A से start होने वाले तो दो record थे, बट जिसकी fees 3000 से जादा, वो एक ही record है, तो इसमें आगे है role number 4, जिसमें दोनों criteria फुल्फिल हो रहे हैं, name A से भी start है, और fees भी जाद है, अजे क्यों नहीं आया है हाँ पर, अजे इसलिए नहीं आया है, क्योंकि उसकी fees 4000 से कम दी, तो अब आप देख सकते हो, यह अपने आप में complete table है, क्या इसको देख के पता चल रहा है, कि अगर आपको मैं उपर वाला criteria चुपा दूँ, तो यह अपने आप में table लग रही है complete, यह पता ही नहीं चल रहा कि किसी table का part है, इसलिए से advance filter बुला जाता है, अब एक और condition advance filter की, वो क्या है, हम एक advance पर click कर रहे हैं again, table select हो रही है, criteria की बात करें, तो अब मुझे last criteria select करना है, मैंने ले लिया name, और फिर यहाँ पर question mark, five, copy to another location, इस पर click किया, और यहाँ पर click कर दिया, then मैंने click किया, okay, तो आप देख सकते हो, इस table में से सिर्फ एक ही record आया, mega, क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर मैंने क्या लगा हुआ, question mark, इसमें five question mark है, that means, five question mark का मतलब क्या है, कि इसमें five record आ गए, five record का मतलब जिसका five letters हो, जैसे example, आपने name देखा हुआ, जिसमें six letter है, among, उसमें भी चाल letter है, और बाकि आप कोई भी name देखो, उसमें four letter है, लेकिन mega एक अखेला record है, जिसमें five letters है, आप इस चीज़ को ऐसे समझ लो, कि जहां पर भी question mark यूज़ करोगे, वो यूज़ होगा single के लिए, और जहां पर भी asterisk यूज़ करोगे, वो यूज़ होगा all के लिए, आप इस चीज़ को write down कर सकते हो, note कर सकते हो, मैं इसको bold कर देती हूँ, मैं आपको दिख जाए, बाकी size भी बढ़ा देती हूँ, ठीक है, मतलब जहां पर आपको counting wise चाहिए, महां तो आप लगाओ question mark, जहां आपको completely चाहिए all, महां लगाओ asterisk, अब आप देखो, मैंने यहां पर five criteria बताएं आपको, ठीक है, यह first criteria था हमारा, मैं लिख दी हैं आपर आप देख सकते हो, यहां पर three criteria दिख रहे हैं और table दिख रहे हैं, इसको आप आराम से view कर सकते हो, आपको ऐसे ही कोई table बनानी है, और criteria लगा के apply करना है, उससे होगा क्या, आपका नीचे record आजाएगा, ठीक है, और advanced क्यों कहते हैं इस filter को, क्योंकि आप कोई भी table देख लो, इसमें से कोई भी example देख लो, आप complete यह table है, यहां पर कहीं भी filter का symbol नहीं आ रहा कि हम इंटिफाई कर सके, बाकी के दो filters के लिए में दर कर देती हूँ, आप आराम से देख सकते हो, यह four और five filters है, ठीक है, तो इस तरह से हमें सारे filters अपलाई करने हैं, advanced filter आपको तब ही समझाएगा, जब आपने auto filter किया होगा, auto filter से previous वीडियो में आपको मिल जाएगा, ओके,